स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। NCVT MIS portal पर एक बड़ी अपडेट आई है जिसके बारे में आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं। अगर आप भी ITI करने के इच्छुक हैं, जो ITI होता है ये आपका CTS के इक्विवेलेंट होता है, ठीक। एक होता है CTS और एक होता है CITS, ठीक। तो जो CTS है ये आपका ITI के इक्विवेलेंट होता है, या ऐसा कह सकते हैं जो ITI है आपका ये CTS के इक्विवेलेंट होता है, जो CTS course है उसके इक्विवेलेंट होता है। तो अगर आप भी CTS करना चाहते हैं ऑल ओवर इंडिया में जो NSTI है जहां से कि CTI या CITS किया जाता है, तो आपके लिए यहां पे एक अपॉर्चुनिटी आई है। आप यहां देख सकते हैं न्यूज़ एंड अपडेट सेक्शन में CTS prospectus आया है। तो आप CTS और CITS में पहले तो कंफ्यूज मत होइएगा। ये देखेंगे CITS का प्रॉस्पेक्टस है, ये है CTS का प्रॉस्पेक्टस। तो जो CITS है ये क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर ट्रेनिंग स्कीम है और जो CTS है क्राफ्टमैन ट्रेनिंग स्कीम है, ठीक। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे कई बार होता है आप CTS का फॉर्म भर देते हैं, आपको लगता है आप CITS का भरे हैं, तो ऐसा मिस्टेक नहीं करना है। CTS के बारे में आज इसमें जानेंगे क्या है CTS course and इसके करने के बेनिफिट्स क्या हैं, आप कहां-कहां से कर सकते हैं। आइए डाउनलोड कर लेते हैं नोटिफिकेशन, फिर देखते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसी सारी अपडेट हम आपको टेलीग्राम चैनल पे भी देते रहते हैं, Tech Study ITI, आप हमें वहाँ भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है या आप सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। ये नोटिफिकेशन डाउनलोड हो गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं CTS 2022 prospectus, ठीक। CTS का ये प्रॉस्पेक्टस है। तो सबसे पहले आप CTS देखेंगे। CTS को क्या बोला जा रहा है? क्राफ्ट्समैन ट्रेनिंग स्कीम। ध्यान दीजिए क्या हुआ, क्राफ्ट्समैन ट्रेनिंग स्कीम। उसी यहाँ जो CITS होता है वो क्या होता है? क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर ट्रेनिंग स्कीम, ठीक है। ये इंस्ट्रक्टर्स अगर आपको बनना है तो CITS करते हैं, और जो CTS है ये आपका क्या है, नॉर्मल ITI की तरह आपका होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या है, to promote participation of women in vocational skill training, DGT has launched women's vocational training programme craftsman training scheme which is operational since 1977। ये जितने NSTI हैं आपके उसमें ये लॉन्च किया गया था कोर्स CTS का, जिसमें आप CTS भी कर सकते हैं, फिर वहीं से आप CITS भी कर सकते हैं। तो अगर CTS की बात करें, टोटल 33 यहाँ पे NSTI हैं एंड जिसमें से 19 NSTI जो हैं सिर्फ वीमेंस के लिए हैं एंड 14 NSTI जो हैं वो जनरल हैं, जिसमें वीमेंस एंड मेंस दोनों एडमिशन ले सकते हैं। तो जो वीमेंस NSTI है वहाँ पे फिर सिर्फ जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं वही CITS या CTS दोनों कोर्स वही कर सकते हैं वहाँ पे। अगर अभी भी आपको CTS में कोई डाउट लग रहा है तो कमेंट कीजिएगा, वहाँ पे हम क्लियर कर देंगे आपको। NSTIs में वुमेंस के स्पेसिफिक कुछ ट्रेड भी चलाए जाते हैं, जिसमें CTS जो ट्रेड है ये भी आपका जैसे ITI 2 साल का और 1 साल का होता है, ऐसे ही CTS भी है। बस इसमें कुछ एडवांस ट्रेड भी हैं जो कि आपको ITI में देखने को अभी नहीं मिल रहे थे, जैसे जियो इन्फॉर्मेटिक्स असिस्टेंट हो गया, soil testing and crop technician हो गया, Additive manufacturing and technician, 3D printing हो गया, रिमोटली पायलट एयरक्राफ्ट या ड्रोन पायलट हो गया, electrician power distribution, solar technician, ये सब अभी धीरे धीरे ITI में आ रहे हैं। ये CITS जो कॉलेजेस थे NSTI, उसमें ये चीज़ें पहले से हैं। इंटरनेट ऑफ थिंग जिसको IoT बोलते हैं, internet internet of things, smart city, ये आपका हो गया trade. Multimedia animation and special effect का ट्रेड हो गया आपका। इस तरह से बहुत सारे एडवांस ट्रेड हैं जो कि आपको CTS course में देखने को मिल जाते हैं NSTIs में। इसके साथ साथ आपका turner, welder, foundry man, machinist, tool and die maker, ये सभी ट्रेड भी वहाँ पे चलाए जाते हैं। वो कंप्लीट डिटेल हम लोग देखेंगे। Six month, one year and two year duration के यहाँ पे इंजीनियरिंग और नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड्स होते हैं। एकेडमिक सेशन की बात करें तो यहाँ पे भी एनुअल पैटर्न आपका जैसे ITI में एग्जाम होता है अगस्त से जुलाई, वैसे ही यहाँ पे भी सेशन चलता है। पढ़ाई यहाँ पे बहुत अच्छी होती है, डिसिप्लिन बहुत अच्छा मेंटेन होता है। एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन की बात करें तो एट्थ पास में आप ड्रेस मेकिंग और वेल्डर ट्रेड में एडमिशन ले सकते हैं एंड टेंथ पास करके आप बाकी सारे ट्रेड में एडमिशन ले सकते हैं। अगर आप सेक्रेटेरियल प्रैक्टिस इंग्लिश कर रहे हैं कोर्स तो आपको टेंथ क्लास के साथ इंग्लिश में फ्लुएंसी होनी चाहिए। जियो इन्फॉर्मेटिक्स असिस्टेंट में आपको ट्वेल्थ क्लास पास होना है, तब आप वहाँ पे एडमिशन ले पाएंगे। फोर्टीन ईयर्स यहाँ पे मिनिमम एज रखी जाती है एंड यहाँ पे जो रिजर्वेशन पॉलिसी सेंट्रल की वो लागू होती है। फ़ीस स्ट्रक्चर अगर आप देखेंगे जो NSTI का CTS course के लिए है तो फीस बहुत ही कम है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जनरल कैंडिडेट की ये है फ़ीस का criteria and SC ST candidates की ये फ़ीस का क्राइटेरिया है। ठीक, हॉस्टल फैसिलिटी ऑप्शनल है, अगर अवेलेबल रहती तो first come first serve basis पे आपको मिल जाती है। और हॉस्टल का जो मंथली आपका चार्ज है सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ है, मेस का आपको अलग से चार्ज देना पड़ता है। यहाँ पे ट्रेड की बात करेंगे कौन कौन से ट्रेड होते हैं, तो ये ट्रेड है यहाँ पे जितने ट्रेड में आप कर सकते हैं, ठीक है, और सबका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे लिखा है। टोटल ट्रेड की बात करें तो थर्टी फोर्टी ट्रेड हैं टोटल। वेयर हाउस टेक्नीशियन, ये सब ट्रेड आप ITI में जनरली नहीं देखने को पाएंगे। अब यहाँ पे बात करें इंस्टीट्यूट की, ये NSTIW यानी वुमेंस के जो इंस्टीट्यूट है उनका यहाँ पे डिटेल है, एड्रेस है, साथ में मोबाइल नंबर या फ़ोन नंबर भी है। इसके बाद आप यहाँ नीचे देखेंगे ट्रेड। अब CTS course में आप यहाँ पे देख सकते हैं किस किस NSTI में कितनी सीटें हैं, ठीक है। जहाँ भी W लिखा है वो स्पेशली वीमेंस के लिए है। ड्रेस मेकिंग की टोटल 340 सीटें हैं। सेक्रेटेरियल प्रैक्टिस इंग्लिश की 312, फ्रंट ऑफिस असिस्टेंट की आप देख सकते हैं। इसी तरह इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक जो आप ITI में पढ़ते हैं, यहाँ से आप CTS course भी कर सकते हैं। NSTI से 192 सीट्स हैं। कॉस्मेटोलॉजी की 456 हैं टोटल, ठीक। कोपा की यहाँ पे आप देख सकते हैं 480 सीट है। इसी तरह आप डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड का पूरा ये चेकआउट कर सकते हैं। इसे हम आपको टेलीग्राम चैनल पे अपने शेयर कर देंगे, वहाँ आपको इसका PDF मिल जाएगा। टोटल उनतीस सौ छप्पन सीटें हैं।
देन कुछ न्यू एज कोर्स हैं जो NSTI W's में इसको रखा गया, जैसे technician mechatronics, electrician power distribution, तो इन सब में तो सोलर टेक्नीशियन सिर्फ हैं 40 सीटें, IoT टेक्नीशियन की 48 सीट्स हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं जो न्यू एज ट्रेड हैं इनमें भी आप एडमिशन ले सकते हैं। अभी एडवांस टेक्नोलॉजी जो आ रही है उसके ऊपर इन ट्रेड्स को डिज़ाइन किया गया, जिससे कि आप अभी करंट में जो चीज़ें चल रही हैं उसमें खुद को इन्वॉल्व कर पाएँ एंड जॉब्स वगैरह आपके लिए अच्छी क्रिएट हो पाएँ। इसी तरह आप देख सकते हैं new age high end courses हैं, NSTI जी जनरल जो है उसमें है कुछ कुछ कोर्सेज, यहाँ पे कोई भी एडमिशन ले सकता है, बॉयज़ गर्ल्स बोथ इसमें एडमिशन ले सकते हैं। इसमें भी आप देखेंगे अच्छे अच्छे जो ट्रेड हैं उनकी आप टोटल सीट्स अगर देखेंगे तो 908 सीट है लगभग, ठीक है। In plant logistic assistant, welder, turner, foundry man, machinist grinder भी है, देखिए 20 सीटें हैं। जियो इन्फॉर्मेटिक्स है, smartphone technician cum app testing जो है इसकी भी देखिए 24 सीटें हैं आपकी NSTI जोधपुर में। तो इस तरह से आप यहाँ भी एडमिशन ले पाएंगे। ये कुछ एक एक्सटेंशन सेंटर्स हैं जो NSTI के एक्सटेंशन सेंटर बनाए गए थे, एक श्रीनगर में, एक लेह लद्दाख में, उसमें भी इन तीन ट्रेडों को रखा गया 68 सीट के साथ। टोटल अगर सीट की बात करें तो यहाँ देखिए NSTI W में रेगुलर कोर्सेज में 2956 सीटें हैं, न्यू एज ट्रेड की 824 हैं, NSTI जनरल में new age and high end courses की 908 हैं, एक्सटेंशन सेंटर पे 68 हैं। टोटल 4756 ऑल ओवर इंडिया में CTS करने के लिए सीटें हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं कि आप इन सब NSTI से जाके CTS की पढ़ाई करेंगे तो इनके जो फॉर्म है वो भी जल्दी स्टार्ट होने वाले हैं, आप लोग ज़रूर फिलअप कर दीजिएगा। अब आप सोच रहे होंगे इसमें फॉर्म के बाद तो बात हुई नहीं, तो उसके बारे में भी बात यहाँ पे कर लेते हैं। ये CTS admission की टाइमलाइन भी रिलीज़ की गई है एकेडमिक ईयर 2022 के लिए। इसमें आप देख सकते हैं जो जून 2022 है इसी में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एंड एडमिशन जो होगा NSTI का वो आ जाएगा, आपका फॉर्म आ जाएगा। लास्ट डेट एडमिशन की 31 जुलाई रखी गई, बट ये डेट बढ़ाई भी जाती है कई बार क्योंकि सीटें कई बार फुल नहीं होती हैं। एकेडमिक सेशन आपका 1 सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा। ट्रेनिंग आपकी 31 मई तक कंप्लीट हो जाएगी। दिन आपके जो all India trade test exam है वो भी आपके जून 2023 में कंडक्ट होंगे। ये हो गया 1 ईयर ट्रेड का एडमिशन पूरा कंप्लीट प्रोसेस। इसमें आप देख सकते हैं 6 मंथ ट्रेड है, 2 इयर्स के ट्रेड हैं, ठीक है। इन सब के बारे में अलग अलग चीज़ें बताई गई हैं। तो जो प्रॉस्पेक्टस है अभी सिर्फ वो जारी किया गया है ट्रेड के साथ साथ, जैसे भी क्योंकि बहुत जगहों पे 10th के रिजल्ट नहीं आए हाई स्कूल के, इसलिए अभी तक कंप्लीट डेट नहीं आई है कब से ऑनलाइन फॉर्म फिलअप किए जाएंगे। सिर्फ ये बोला गया है कि जून 2022 में फॉर्म फिलअप शुरू हो जाएंगे। कुछ स्टेट में 10th के रिजल्ट आ गए हैं, बाकी स्टेट में जैसे आ जाते हैं आप लोग ये फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। एंड जब वो डेट आएगी तो हम ज़रूर वीडियो बना के आपको इन्फॉर्मेशन दे देंगे। तब तक बने रहिएगा चैनल पे। Thank you very much. मिलते हैं अगले अपडेट के साथ अगले वीडियो में।